थाली बजवा रहे थे तो भी विरोध हुआ और मोदी जी ने फिर वैक्सिन बढ़ा दिया तो भी विरोध हुआ ये थाली थाली बज़ा रहे हैं दुनिया जो है वैक्सिन बना रही है तो वैक्सिन बना है तो मुझे लगता है कि विपक्ष का कामी है और अपने भारत में पहली बार ऐसा होने जारे एक दो परेड हो रहे हैं एक परेड की तरफ वो हैं जिनकी बात आप इस पिच्चर में कर रहे हैं और दूसरी वो राजनी दोनों चीजें इसमें हैं तूसको किस लिहास से देखते हैं कल के विशेश साफसर पर मुझे लगता है कि हर किसी को अधिकार है और अगर परेड हो रहा है और वहां पर वो अपनी बात कहना चाहते हैं सरकार तक अपनी बात पहुशाना चाहते हैं तो सही है उनको करना ही चाहिए और हमें उन पर भी वरोसा है सरकार पर भी वरोसा है कि जो भी उनको दिक्कते हैं उसको वो सुल्याएंगे विश्चित्रों से सुल्याएंगे पूर में जो रिलीज हुई भारत इसमें सल्वान ने बड़ा अच्छा काम किया तो आपकी कैटरीना कहा है उस भारत में वो भारत जो थी धाई घंती की मोवी थी छोटी सी मोवी है सिर्फ एक छोटा सा मैसेज देने के लिए मोवी बनी है तो इसमें सिर्फ मैं ही हूँ एक ही किरदार है और एक ही किरदार जो है भारत के पूरे कौम को सभी धर्मों को उसमें बताने के तुशित आपने कहां बर्दास्त नहीं किया जाएगा उटी प्लेटफॉर्म पे अगर हिंदू धर्म को लेकर कोई भी टिप पड़ी के गए तो क्या कदम उठाएंगे अब मुझे लगता कदम यहीं होगा कि विरोध जैसे चलता है वैन होता है वैन होगा क्योंकि देखिए आप अपने धर्म की जयजय कार करिए हमको कोई प्रॉल्म नहीं है तांडव देखा नहीं है पर देखूंगा तो जो चर्चाय आई है विरोध हो रहा तो जरूर कुछ गल पर आप हमारे धर्म की बुराई मत करते हैं कि आने वाले समय में क्या फिर राजनीत में पहुंचेंगे और चुनाओ लड़ने चाहेंगे वो तो हमारी पार्टी करती है वो काम हमारा निए हम एक कारता है पार्टी जो जिम्मेदारी देती है उसे हम निभाते है अगर पार विकाओं को बिसेश करके किसी को डिया में बनाया है इस पर आप क्या कहेंगे बहुत साराहनी कदम है और मुझे लगता है कि इस देश में महिलाओं के लिए सशक्तिकरण का जो दिख रहा है विचार दिख रहा है और जिस तरह से किया जा रहा है यह बहुत ही साराहनी है प करना चाहती हूं और सभी दर्शकों को रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि आप लोग ज़रूर इस फिल्म को देखें चुटी से फिल्म और ज़रूर सराहें और दिनेश जी है और इन्होंने एक कॉंसेप लाया है तो अमेजिग होगा ही होगा ये श्योर शॉर्ट गारेंटी ह कि ये कुछ अलग करते हैं हमेशा से और ये भारत जो है कि अपने आप में कल बहुत शुब दिन भी है और मेरे खियाल से एक अलग मेसेज हम सभी युबाओं के लिए रहेगा इस फिल्म में आई है श्योर्ट के लिए कुछ काएंगे जी श्योर्ट पैलस के बार में कुछ अच्छी बात है वो अपनी सोच रख रहे है परिनाम जब आएगा तो पूरे देश को पता चलेगा किसी कि योगी सरकार द्वारा जो है जनपदों के नाम चेंज किया गया है उस पे जो है अख्ली चादू ने कटाच किया है प्रियाग राज और ये भारत किसी एक का नही है तो आज क्या मजबूरी आ गई है क्या दिक्कत आ गई है कि आज भारत के लोग आपस में ही इस तरह से लड़ने को तयार हो गए तो ये बताएगी ये और एक बड़ा प्यारा मेसेज के साथ में फिल्म आ रही है तो देख करके आप लोग भी बताएं आप लोग कैसा है ये आप लोग जरूर बताईेगा निरवः जी इसमें जो वरतमान जो आप भारत की बात कर रहे हैं इसमें इसमें किसान के रोल देखे बात वही हो गजगी कि भारत में जितनी लोग हैं चाहे वो could the किसान भी है मजदूर भी है और सैनिक भी है ऐसा नहीं कि कोई कौम है जिसमें की सिर्फ आपके किसान है या आपके जवान है सभी लोग तो यह बहुत तो सबका है वही तो बताने की कोशिच हो रहे हैं इनेज जी ओटी प्लेट फॉर्म पे जिस प्रकार से हिंदू जो धार में कुनमाद है उसको देखने के मिले लगाता विरोध हो रहा हैं कई ऐसे जो भावनाव को ठेस पहुचा रहे हैं उसको लेकर क्या कहीं है मैं यही कहूंगा कि हमें सभी धर्मों का आदर करना चाहिए पर हमारे धर्म का कोई हनादर करे तो उससे बर्णाद करना चाहिए और यहां जितने बच्चे हैं वो सभी अपने माँ की रक्षा करने के लिए तक पर रहे हैं हमेशा से रहे हैं क्या खास है जो पब्लिक को देखना चाहिए इस पर मुझे लगता है कि यह देखने के बादी पब्लिक बताएगी कि उनको क्या अच्छा लगा यह तो हमारे निर्माता और निदेशक एक संदेश देना चाहते हैं कुछ बताना चाहते हैं और शॉर्ट मूवी है तो कोई ज्यादा समय भी लगेगा च्छोटी सी बूवी है उसमें आपको मेसेज ही देने के लिए फिल्म देखना है तो मैं भी बता दूँगा तो आप क्या दे से अक्षरा जी के आथों इसका सुबारम हो रहा है राजा साब के आथों सुबारम हो रहा है हमारे मनोज टाइगर ज जोया है तो यह लोग जो है इस फिर्म के अनाउंसमेंट के लिए यहां पर उपर अगर राजमीज से भी जूड़े हुए हैं तो बात किया तभी अखले स्यादों ने कल जो है राश्टी एद्रश ने बयाम दिया कि कि अपनी राय रखने के लिए आजादी हैं